अब हम देखते हैं एंड गेट। एंड गेट का प्रतीक चिन्ह इस प्रकार होता है, एक डी की तरह से बनाया जाता है, याद करना आसान है। एंड में लास्ट में डी है तो उसको डी के शेप का हम लोग दर्शाते हैं। ए और बी यहाँ पर दो निवेशी सिग्नल लिए गए हैं जिसका आउटपुट ए है। अब इसका बुलियन व्यंजक बताते हैं। इसका बुलियन व्यंजक होता है y बराबर ए डॉट बी। ये भी याद करना आसान है। लास्ट में एंड में डी है, दिखाते भी डी से है, डी फॉर डॉट होता है यानी कि गुणन, तो यहाँ पर हम लोग ए डॉट बी से लिखते हैं, इसको बी से दर्शाया जाता है, यानी कि इसको ए डॉट बी से दर्शाया जाता है। अब इसकी सत्यता सारणी बनाते हैं। सत्यता सारणी बनाएंगे, फिर पॉसिबल कॉम्बिनेशन लेते हैं निवेशी सिग्नलों का। यहाँ पे इस प्रकार हम ए और बी दो निवेशी इनपुट लिए, या तो ये कॉम्बिनेशन होगा ज़ीरो ज़ीरो या वन ज़ीरो या ज़ीरो वन या वन वन, या तो दोनों लो होंगे या दोनों हाई होंगे या दोनों में से कोई एक हाई होगा। अब आउटपुट कैसा होगा, इस आउटपुट को समझने के लिए हम वही स्विच डायग्राम बनाते हैं जिससे आसानी से समझ में आ जाए और जिसको हम याद भी रख सकें। और दूसरा वास्तविक में इसमें लगा होता है डायोड, तो जितने सिग्नल उतना डायोड। यहाँ पे दो निवेशी सिग्नल तो दो डायोड की सहायता से मैं आपको इसका सर्किट बता रही हूँ। यहाँ पे दो डायोड इस प्रकार लगे रहते हैं। इसका एन वाला सिरा जो है ना वो बैटरी की तरफ रहेगा, मतलब वो निवेशी इनपुट की तरफ रहेगा दोनों में ही। तो यहाँ पे D1 और D2 दो डायोड हैं जिसको निवेशी सिग्नल की तरफ लगा दिया गया है। P और Q दो टर्मिनल है बैटरी के, P उच्च विभव पर और Q निम्न विभव पर, और Y आउटपुट यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। लेकिन स्विच जब इसमें जोड़ते हैं तो दोनों स्विच को हम यहाँ पर श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। और वाले में समांतर में जोड़े थे, एंड वाले में हम उसको श्रेणी में जोड़ेंगे और उसकी सहायता से, और इन दोनों को हम एक बल्ब की सहायता से बैटरी से जोड़ देंगे। ये बल्ब से जोड़ दिए, बल्ब तभी जलेगा जब सर्किट कंप्लीट होगा। अब इसके ट्रूथ टेबल में देखते हैं, हमने दोनों इनपुट को ज़ीरो लिया है, यानी दोनों लो सिग्नल लिया, या बोल सकते हैं दोनों ही स्विच ओपन है। अब ये दोनों स्विच ओपन होंगे तो क्या ये बैटरी से धारा प्रवाहित होगी बल्ब में? यहाँ पर बैटरी से धारा प्रवाहित नहीं होगी और ये बल्ब नहीं जलेगा। नहीं जल रहा है, ऑफ है, तो आउटपुट में हम लिखेंगे ज़ीरो। अब हम स्विच ए को जोड़ देते हैं। स्विच ए को जोड़ा क्योंकि हमने ए बराबर वन लिया है। स्विच ए को भी जोड़ेंगे, धारा ए से तो प्रवाहित होगी लेकिन बी में जाके रुक जाएगी। अब जब धारा बी में रुक जाती है तो बल्ब तक नहीं पहुंचेगी और ये बल्ब तभी भी नहीं जलेगा। तब हम लिखेंगे वन ज़ीरो का ज़ीरो। वैसे ही अब हम बी को क्लोज करते हैं, ए को ओपन करते हैं। बी क्लोज है, ए ओपन है, अभी भी यहाँ पर धारा प्रवाहित नहीं होगी और ये बल्ब नहीं जलेगा, तो यहाँ पर आउटपुट मिलेगा ज़ीरो।
अब दोनों को वन वन लेते हैं, यानी कि दोनों स्विच यहाँ पर क्लोज कर देते हैं। दोनों ही स्विच बंद कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं, तो धारा प्रवाहित होगी और ये बल्ब जलने लगेगा। इसलिए आउटपुट में हम लिखेंगे वन। तो इस प्रकार इसकी सत्यता सारणी में हम देखें तो ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो वन का ज़ीरो और वन वन का वन मिलेगा। यदि डायोड से हम समझना चाहें जो वास्तविक परिपथ होता है, तो यहाँ पर दोनों डायोड में एन वाला हिस्सा ये बैटरी की तरफ था, मतलब निवेशी सिग्नल की तरफ था। अब हम इसमें डायोड D1 और D2 यानी ए और बी दोनों टर्मिनल को हम इस बैटरी के क्यू से जोड़ते हैं, यानी कि ऋणात्मक विभव से जोड़ते हैं, क्योंकि दोनों को हमको लो इनपुट देना है, ज़ीरो और ज़ीरो देना है। इस कंडीशन में क्या होगा, एन वाला हिस्सा एन से जुड़ा है, यहाँ भी डायोड D2 का एन वाला हिस्सा बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है, तो ये दोनों ही डायोड फॉरवर्ड बायस में आ जाएंगे। फॉरवर्ड बायस में ये दोनों ही डायोड वर्किंग होंगे, जिसके कारण यहाँ पर यदि हम देखें तो जो प्रतिरोध लगाया गया है इसके अक्रॉस विभव का पतन होने लगेगा और जो बिंदु C है वो पृथ्वी के सापेक्ष शून्य विभव पे, निम्न विभव पे आ जाएगी, या फिर हम बोल सकते हैं कि इसमें लो विभव, निम्न विभव प्राप्त होगा। और यही निम्न विभव हमको कहाँ मिलेगा, वाई आउटपुट में। तो जब हम ज़ीरो और ज़ीरो देते हैं डायोड D1 और D2 को, तो ये आउटपुट में ज़ीरो देता है। अब यदि हम दोनों में से किसी भी एक डायोड को यदि हम ज़ीरो से कनेक्ट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने B को कनेक्ट किया है, B point को Q से कनेक्ट किया है और A वाला वो Q, P से है और जो B वाला हिस्सा है वो Q से है। तो यहाँ पर जब कोई डायोड अग्र अभिनति में होगा तो कंडक्ट करेगा। यहाँ पर डायोड बी ये कंडक्टिंग स्टेट में है, मतलब ये परिपथ को पूर्ण कर रहा है, और जो ए है वो रिवर्स बायस में चला गया है पश्च अभिनति में, तो ये काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर कोई भी डायोड काम करे, ये परिपथ के थ्रू हम देखें तो इस प्रतिरोध में विभव का पतन होगा, जिसके कारण बिंदु C पृथ्वी के सापेक्ष निम्न विभव में आ, आ जाएगी और इसको हम लोग शून्य मानेंगे और यहाँ पर आउटपुट में हमको शून्य प्राप्त होगा। निम्न विभव का मतलब शून्य से लेते हैं। इसी प्रकार जब डायोड को उल्टा जोड़ा जाए, मतलब यहाँ पर हम जो डायोड बी है उसको पी सिरे से जोड़ रहे हैं और जो ए है उसको हम क्यू सिरे से जोड़ रहे हैं, उस कंडीशन में डायोड ए यहाँ पर कंडक्टिंग स्टेट में है, मतलब अग्र अभिनति में है, और बी वाला पश्च अभिनति में है, तो भी सर्किट में से धारा प्रवाहित होगी। किसके थ्रू प्रवाहित होगी? यहाँ पर ए वाले डायोड के थ्रू, डी वन डायोड के थ्रू प्रवाहित होगी।
जिसके कारण उसी प्रतिरोध में विभव का पतन होगा और बिंदु सी निम्न विभव में आ जाएगा, जिसके कारण हम बोल सकते हैं कि आउटपुट में हमको ज़ीरो प्राप्त होगा। जब दोनों ही डायोड उच्च विभव से यानी कि पी टर्मिनल से जोड़े जाएंगे, इसका मतलब डायोड का एन वाला रीजन बैटरी के प्लस वाले सिरे से जुड़ा है, तो दोनों डायोड यहाँ पर नॉन वर्किंग कंडीशन में हो जाएंगे और तब उस कंडीशन में यहाँ परिपथ में कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी और जो यहाँ पर विभव अंतर लगाया गया है बैटरी की सहायता से पाँच वोल्ट, वो कहाँ प्रदर्शित होगा? वो इस सी जगह पर प्रदर्शित होगा, क्योंकि सी अब धनात्मक विभव पे है पृथ्वी के तुलना में और इसीलिए यहाँ पर आउटपुट y बराबर वन प्राप्त होगा। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं ट्रूथ टेबल में कि एंड गेट में यदि एक भी सिग्नल ज़ीरो हो तो निर्गत सिग्नल का मान ज़ीरो ही प्राप्त होता है। और इसीलिए जब हम एंड गेट को परिभाषित करते हैं तो ये कहते हैं कि एंड गेट एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक परिपथ है जिसमें कितने भी निवेशी सिग्नल हो सकते हैं पर निर्गत सिग्नल एक होता है। और वो निर्गत सिग्नल किस प्रकार काम करता है? ये निवेशी सिग्नल के निम्न या फिर बोल सकते हैं निवेशी सिग्नल के ज़ीरो पर आधारित होता है। आउटपुट का मान तब ज़ीरो होता है जब कोई भी एक निवेशी सिग्नल ज़ीरो हो। दोनों होंगे तो हो गई, लेकिन इनमें से कोई भी निवेशी सिग्नल यदि ज़ीरो हो गया तो आउटपुट सिग्नल भी ज़ीरो होगा। यदि चार निवेशी सिग्नल है और उनमें से तीन वन है और एक शून्य है तो आउटपुट शून्य ही प्राप्त होगा। तो इसका आउटपुट का शून्य मान निवेशी सिग्नल के शून्य मान पर निर्भर करता है। तीसरे प्रकार का मूलभूत गेट है नॉट गेट, जिसका लॉजिकल चिन्ह है, प्रतीक है। इस प्रकार से एक ट्रायंगल बनाया जाता है और उसके सामने एक बबल दर्शाया जाता है। और इसका बुलियन व्यंजक है y बराबर ए बार। बार का मतलब बता चुकी हूँ, उल्टा, निगेशन, कॉम्प्लीमेंट नहीं, ठीक है। अब इसकी सत्यता सारणी देखेंगे। इसमें केवल एक ही निवेशी सिग्नल है और जिसका संगत, जिसके संगत केवल एक ही निर्गत सिग्नल है। तो सत्यता सारणी में पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या होगा? एक है तो उसका कॉम्बिनेशन सिर्फ कॉम्बिनेशन तो होगा ही नहीं, उसमें केवल दो ही निर्गत और निवेशी सिग्नल के बीच में संबंध हो सकते हैं। या तो ए बराबर होगा ज़ीरो यानी कि लो सिग्नल, या तो फिर ए बराबर होगा वन यानी कि हाई सिग्नल। अब आउटपुट में क्या प्राप्त होगा ये देखते हैं हम। तो इसके लिए पहले स्विच डायग्राम बना लेते हैं। इसमें केवल एक ही स्विच होगा क्योंकि एक ही इनपुट है। जब इस स्विच को इस बैटरी के साथ हम लोग इस टाइप से जोड़ते हैं, मतलब बल्ब के साथ हम समांतर क्रम में जोड़ेंगे, और उसके बाद देखते हैं कि सत्यता सारणी किस प्रकार बनेगी। जब यहाँ से हम देखें इस स्विच को ओपन रखा गया है, यानी कि ए बराबर ज़ीरो है, ओपन स्विच मतलब ज़ीरो। अब क्या धारा इस स्विच में से प्रवाहित होगी? नहीं। अब ये बैटरी से पहुँचने निकलने वाली धारा इस बल्ब के थ्रू प्रवाहित होते हुए बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में पहुंचेगी और सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, जिसके कारण ये बल्ब जलने लगेगा। और बल्ब जल रहा है, इसका मतलब हम वहाँ पर लिखेंगे ऑन। तो ज़ीरो के संगत आउटपुट क्या होगा? वन होगा। और वैसे ही यदि हम स्विच को बंद कर दें, मतलब ए बराबर वन ले रहे हैं, स्विच यहाँ पर क्लोज है, उस कंडीशन में जो धारा है वो ए से प्रवाहित हो जाएगी, या हम ये कह सकते हैं फिर जो धारा है वो वहाँ तक पहुँचेगी नहीं, यहाँ पे शॉर्ट सर्किटिंग की कंडीशन आ जाएगी और सारी धारा कहाँ से प्रवाहित हो जाएगी? इस स्विच से प्रवाहित हो जाएगी और ये बल्ब नहीं जलेगा। बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब वहाँ पर हम लिखेंगे शून्य। तो ज़ीरो का वन होगा और वन का ज़ीरो होगा। वास्तव में इसका जो इलेक्ट्रॉनिक परिपथ होता है वो कुछ इस प्रकार होता है। इसमें डायोड नहीं बल्कि इसमें लगा होता है एक ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर दो प्रकार के होते हैं, पीएनपी और एनपीएन। तो यहाँ पर एनपीएन ट्रांजिस्टर लगा होता है, वो भी कॉमन एमीटर मोड में, उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में। तो इसका सर्किट इस प्रकार होगा। एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है जो कि उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में सर्किट में जोड़ा गया। यहाँ पर ये बैटरी लगाई गई है जो पाँच वोल्ट की है, क्योंकि डायोड और ट्रांजिस्टर ऐसी इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ हैं जो निम्न वोल्टता पे काम करती हैं, इसलिए पाँच वोल्ट का लगाया। यहाँ पर आउटपुट में भी हम देख रहे हैं सी जहाँ पर है संग्राहक, वहाँ पर भी एक बैटरी लगाई है जो कि पाँच वोल्ट की है एक प्रतिरोध के थ्रू, ठीक है, आरसी प्रतिरोध यहाँ पर लिया है। अब जब हम इस पी टर्मिनल को, मतलब इस ट्रांजिस्टर के आधार को, जो कि किस प्रकार का है, पी प्रकार का है, उसको यदि हम ज़ीरो देते हैं, मतलब ऋणात्मक विभव से जोड़ते हैं, उस कंडीशन में क्या होगा? हम जानते हैं कि जो उत्सर्जक और आधार संधि है वो फॉरवर्ड बायस में होनी चाहिए और संग्राहक वाली संधि वो रिवर्स बायस में होनी चाहिए। तो P को जब हम ऋणात्मक टर्मिनल से जोड़ रहे हैं इस बैटरी के, तो वो कौन सी विधा में आ जाएगी ये संधि? वो हो जाएगी रिवर्स बायसिंग में। अब रिवर्स बायसिंग होने से यहाँ पर कोई भी आधार धारा प्रवाहित नहीं होगी, ना ही उत्सर्जक धारा प्रवाहित होगी, क्योंकि उत्सर्जक भी यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर ना ही आधार धारा प्रवाहित होगी, ना ही उत्सर्जक धारा और ना ही कोई संग्राहक धारा। इसीलिए जो यहाँ पर बैटरी लगाई गई है, सी से जुड़ी हुई है इस प्रतिरोध के थ्रू, वो पूरा वोल्टेज कहाँ मिलेगा हमको? आउटपुट में प्राप्त हो जाएगा। इसलिए ज़ीरो से जोड़ने पर, यानी कि ऋणात्मक विभव देने पर हमको जो आउटपुट है वो उच्च प्राप्त होगा। इसलिए ज़ीरो का उल्टा हम देखते हैं यहाँ पर वन। यदि हम इस पी टर्मिनल वाले आधार को इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ते हैं, तब उस कंडीशन में ये फॉरवर्ड बायस में आ जाएगी ये संधि। और संग्राहक वाली संधि यहाँ पर देखें तो एन वाला हिस्सा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसके थ्रू पृथ्वीकृत है, इसलिए ये रिवर्स यहाँ पर हम देखें तो जो उत्सर्जक आधार संधि है वो फॉरवर्ड बायस में आ जाएगी। और फॉरवर्ड बायस में आने के कारण अभी जो ट्रांजिस्टर होगा ये वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा और जब ट्रांजिस्टर वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा, जो प्रतिरोध हमने सी के साथ जोड़ा है उस प्रतिरोध के सिरों के मध्य इस विभव का पतन होने लगेगा। और विभव का यदि पतन होगा तो ये वाला जो टर्मिनल है सी, वो पृथ्वी के तुलना में ऋणात्मक विभव पे या निम्न विभव पर पहुँच जाएगा। और निम्न विभव पर पहुंचेगा तो हम यहाँ पर आउटपुट का मान शून्य लिखेंगे। इसका मतलब जब हमने इस आधार P को जोड़ा, जिसको हम लोग ए टर्मिनल मान रहे हैं, ए को जोड़ा धनात्मक सिरे से बैटरी के, तो आउटपुट प्राप्त हुआ ज़ीरो, और जब ऋणात्मक से जोड़ा यानी कि ज़ीरो दिया तो आउटपुट प्राप्त होगा वन। तो इस प्रकार नॉट गेट में हमेशा उल्टा ही संबंध साबित होता है। अब तक जो हमने मूलभूत गेट के ऑपरेशंस और ट्रूथ टेबल पढ़े, उसको हम अब तरंग रूप में समझने की कोशिश करते हैं। जब हम बुलियन एक्सप्रेशन में तरंग बनाते हैं तो इस प्रकार वो बनता है, ये ब्लॉक के रूप में या स्क्वायर सिग्नल के रूप में होता है, क्योंकि इसमें दो ही दो ही अंक होते हैं, या तो ज़ीरो होता है या तो वन होता है, या तो मान ज़ीरो होगा या वन होगा। जब मान ज़ीरो होगा तो हम निम्न से दर्शाएँगे, निम्न लेवल से, और मान वन होगा तो वो उच्च लेवल से। तो इस प्रकार इसका जब तरंग बनता है तो ये ब्लॉक के रूप में रहता है या स्क्वायर वेव होता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो विभिन्न प्रकार के सिग्नल हैं वो कौन-कौन से गेट को कॉरस्पॉन्ड करते हैं। पहला यदि हम देखें, यहाँ पर ए का मान भी निम्न है और बी का मान भी निम्न है, और जो आउटपुट है वो भी निम्न प्राप्त हो रहा है। तो उससे तुमको समझ में नहीं आएगा कि कौन सा गेट है, क्योंकि निम्न वैल्यू इतना तो समझ में आ जाएगा कि नॉट गेट नहीं है, क्योंकि नॉट गेट में केवल एक ही इनपुट होता है और यहाँ हम दो इनपुट ले रहे हैं, तो ये नॉट गेट का तो हो ही नहीं सकता। बचा और गेट और एंड गेट, इनमें से ज़ीरो और ज़ीरो मतलब लो वैल्यू को देखेंगे तो हमको समझ में नहीं आता है, क्योंकि और गेट की भी सत्यता सारणी में हम देखे थे ज़ीरो ज़ीरो का मान ज़ीरो होता है, एंड में भी देखे थे ज़ीरो ज़ीरो का मान ज़ीरो होता है। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर एक सिग्नल हाई है यानी कि ए हाई है और बी का मान लो है, और आउटपुट हमको मिल रहा है हाई।
मतलब एक मान हाई था तो आउटपुट मिल रहा है हाई। अब आगे देखते हैं यहाँ पर बी हाई है और ए लो है, तब भी, भी आउटपुट हमको मिल रहा है हाई। और यहाँ पर जब दोनों सिग्नल हाई है ए और बी, तब भी, भी आउटपुट मिल रहा है हाई। तो यहाँ पर एक भी सिग्नल यदि हाई है और आउटपुट सिग्नल हमको हाई मिल रहा है तो वो कौन सा गेट होगा? वो होगा और गेट। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, यहाँ पर ये स्क्वायर वेव हमने लिया, यहाँ पे दोनों ज़ीरो ज़ीरो पर हम देख रहे हैं कि वैल्यू ज़ीरो मिल रही है, ठीक है। अब जब ए का मान वन था यानी कि हाई था और बी का मान ज़ीरो था, तो वैल्यू हमको मिल रहा आउटपुट में ज़ीरो, ज़ीरो सिग्नल मिल रहा है। यहाँ जब ए का मान ज़ीरो हुआ, बी का मान हाई हुआ, तो भी हमको वैल्यू मिल रही है ज़ीरो। लेकिन जब दोनों हाई है यहाँ पर, तब उस कंडीशन में मिल रहा है हाई वैल्यू आउटपुट का। तो यहाँ पर हम देखें कि एक भी मान लो था तो वैल्यू हमको मिली लो। जब दोनों ही हाई हुए तभी वैल्यू मिली हाई। तो एक भी इनपुट के लो मान के लिए यदि आउटपुट लो मिलता है, ज़ीरो मिलता है, तो वो कौन सा गेट होता है? एंड गेट। तो ये सिग्नल किसका है? ये है एंड गेट का। अब हम इस सिग्नल को देखते हैं। इस सिग्नल में जहाँ ज़ीरो है मतलब इनपुट लो है, वहाँ आउटपुट हाई है। जहाँ आउट, आउट, इनपुट हाई है वहाँ आउटपुट लो है। इस प्रकार इनपुट और आउटपुट के बीच का संबंध उल्टा है, हाई और लो का है। तो ये कौन सा गेट होगा? वैसे भी एक सिग्नल मिल रहा है निवेश में, तो वो कौन सा होता है? वो होता है नॉट गेट. तो इस प्रकार हम तरंग रूप को देखकर यानी कि स्क्वायर वेव्स को देखकर भी पहचान सकते हैं कि वो कौन सा गेट है।